यूपी DELED 2021 के प्रवेश प्रक्रिया में अहम बदलाव होने जा रहा है। यदि आप भी डीएलएड में प्रवेश के इच्छुक हैं तो यह वीडियो आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण हो सकता है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं Career Bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय द्वारा डीएलएड सत्र 2021-23 में एडमिशन के लिए शासन को पहले ही प्रस्ताव भेजा जा चुका है, जिस पर अभी तक शासन की मंजूरी नहीं मिली है और उम्मीदें हैं कि अप्रैल माह में शासन शासनादेश प्रवेश प्रक्रिया के लिए जारी कर सकता है। इसमें अहम बदलाव ये किया गया है कि जैसे अभी तक उत्तर प्रदेश में डीएलएड में प्रवेश के लिए मेरिट के आधार पर चयन होता था, लेकिन इस बार प्रवेश परीक्षा कंडक्ट कराई जाएगी। यहाँ पर इनके द्वारा ये बताया जा रहा है कि प्रवेश परीक्षा कराने से जो योग्य उम्मीदवार होंगे वहीं प्रक्रिया में शामिल होंगे और वहीं प्रवेशित होंगे। दूसरे कॉलम में चौथे लाइन से आप देख सकते हैं, शासन की मंशा है कि मेधावी ही हर पद पर चयनित हों। यहाँ पर शासन की मंशा पर थोड़ा सा सवाल जरूर उठना चाहिए। उत्तर प्रदेश में बीएड में पहले से ही प्रवेश परीक्षा के माध्यम से प्रवेश लिया जाता है, तो वहाँ पर जीरो नंबर पाने वाले अभ्यर्थी को भी एडमिशन का लाभ मिल जाता है। तो फिर ये कैसी योग्यता है कि जीरो नंबर पाने वाला अभ्यर्थी भी एडमिशन ले पा रहा है? तो सिर्फ ये दोहरा मापदंड ही है प्रदेश सरकार का या फिर परीक्षा लेने वाली संस्था का। अगर आपको योग्यता की बात ही करनी है तो आपको एक कम से कम थ्रेशोल्ड नंबर सेट करना होगा जिसके ऊपर पाने वाले अभ्यर्थी ही क्वालिफाई होंगे और वहीं प्रवेश ले पाएंगे। अगर आप जीरो नंबर पाने वाले को भी एडमिशन दे रहे हैं तो फिर फ़ायदा क्या हुआ मेरिट से एडमिशन लेने का या फिर एडमिशन से प्रवेश परीक्षा करा करके एडमिशन लेने का। भले ही निजी डीएलएड संस्थान या फिर डाइट में सीटें रिक्त रह जाएं, लेकिन उस थ्रेशोल्ड नंबर के ऊपर वाले अभ्यर्थी ही प्रवेश ले पाएंगे। तब आप योग्यता की बात करते हैं तो चीज़ें समझ में आती। उत्तर प्रदेश में डीएलएड में एडमिशन के लिए कुल सीटों की बात की जाए तो सरकारी कॉलेज जिसे डाइट बोला जाता है उसमें 10,600 एडमिशन के लिए कुल सीटें हैं पूरे प्रदेश भर में, और निजी डीएलएड संस्थान की सीटों को मिला दिया जाए तो कुल 2,31,600 सीटें हैं डीएलएड में प्रवेश लेने के लिए। अब अगर आप एडमिशन का प्रोसेस कुछ भी रखिए, चाहे मेरिट रखिए या फिर प्रवेश परीक्षा के माध्यम से एडमिशन लीजिए, यहाँ पर सभी अभ्यर्थियों के एडमिशन होने के बावजूद भी हजारों की संख्या में सीटें रिक्त रह जाती हैं। ये सिर्फ बच्चों को आकर्षित करने का एक झुंझुना मात्र है, क्योंकि जिस प्रकार से बीएड को प्राथमिक में शामिल कर लिया गया है, अब डीएलएड की तरफ रुझान अभ्यर्थियों का काफ़ी कम हो गया है और लगभग ना के बराबर डीएलएड में एडमिशन लेने वाले अभ्यर्थियों की तादाद है जो कि डीएलएड में इंटरेस्ट दिखा रहे हैं। उन्हीं को एक तरीके से आकर्षित करने के लिए कुछ बदलाव किए गए हैं प्रवेश प्रक्रिया में। और आप लोग का क्या कुछ सोचना है कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा। ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट्स के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।